हेलो इन्वेस्टर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT KE BAZAAR पर। ये video FirstCry and unicommerce के listing day strategy पर रहने वाला है। ये वीडियो उन लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जिन लोगों को allotment मिला है, प्लस उन लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो लोग खरीदारी के इच्छुक है। जी हाँ, लिस्टिंग पर काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स अब क्या है खरीदारी के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि जिस हिसाब से ओला इलेक्ट्रिक के शेयर में तेज़ी बन रही है, अभी आप देख सकते हैं काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स firstcry में भी आपको खरीदारी करते हुए देखने को मिल सकते हैं। इसलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे लेवल्स पर, जिन लेवल पर आपको खरीदारी करनी होगी एंड क्या स्टॉप लॉसेज आपको यहाँ पर लेकर चलने हैं और क्या final grey market premium, estimated listing price, सब आपको इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो बिना किसी देरी के ट्वेल्थ ऑफ august के पाँच बजे के ग्रे मार्केट को लेकर इस वीडियो में चर्चा करते हैं। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए, अपना एडवाइजर की सलाह लेकर ही किसी शेयर में खरीदारी या बिकवाली करें या ipo में apply avoid करें। हम सिर्फ ग्रे मार्केट प्रीमियम जो कि अनऑफिशियल मार्केट में चलती हुई देखने को मिलती है उस पर वीडियो बनाते हैं। शुरुआत करें आज के शेयर बाजार के साथ, तो निफ्टी फिफ्टी आज ट्वेंटी पॉइंट्स नीचे क्लोज हुआ, लेकिन मिड कैप निफ्टी 156 पॉइंट्स ऊपर गया। तो ओवरऑल मिड कैप निफ्टी से अच्छी तेजी आज बनती हुई देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पर अगर अपन बात करेंगे दोस्तों firstcry की, तो firstcry का ipo कुल मिलाकर 4200 करोड़ का अप्रॉक्सीमेशन था यहाँ पर। एंड ओवरऑल 11 ब्रोकर्स ने यहाँ पर सब्सक्राइब की सलाह दी और सिर्फ दो मेंबर्स ने यहाँ पर अवॉइड की सलाह दी थी। फिर भी डेफिनेटली दोस्तों सब्सक्रिप्शन जो था वो अच्छा निकल कर आया। कुल मिलाकर 12 टाइम्स का टोटल सब्सक्रिप्शन इस ipo में आया था, जहां पर QIBs ने 19 टाइम्स इस ipo को भरा था। और अभी इस ipo की चर्चा इसलिए ज़्यादा है क्योंकि ओला इलेक्ट्रिक की जो लिस्टिंग हुई है वो दोस्तों अगर आप देखेंगे फ्लैट लिस्टिंग हुई है, लेकिन लिस्टिंग के बाद 40% ऊपर शेयर आ चुका है। और सिमिलरली अगर आप firstcry की बात करेंगे तो firstcry के फाइनेंशियल्स तो ओला इलेक्ट्रिक से काफ़ी अच्छे हैं और firstcry का बिजनेस भी ओला इलेक्ट्रिक से काफ़ी अच्छा चल रहा है। तो उस हिसाब से डेफिनेटली उम्मीदें लगाई जा रही है इन्वेस्टर्स की कि ये ipo अच्छा मुनाफा देकर जाएगा, इसलिए इसकी चर्चा है इतने ग्रे मार्केट प्रीमियम्स में। बाकी यहाँ पर जो ग्रे मार्केट प्रीमियम निकल कर आ रहा है, बाकी मैंने 3 से 4 वेबसाइट्स एनालाइज करी है, लगभग हर वेबसाइट पर 84 से 85 रुपीज़ के बीच में प्रीमियम रह रहा है। बाकी कुछ वेबसाइट्स पर सौ सौ रुपये तक भी प्रीमियम जा चुका है। बट ओवरऑल ऑप्टिमिस्टिकली अगर अपन, अ, प्रीमियम लेके चले तो 84 रुपीज़ का प्रीमियम यहाँ पर अभी करंटली फाइनलाइज होता हुआ देखने को मिल रहा है। इस हिसाब से अगर अपन प्रॉफिट पर लॉट की बात करेंगे तो 2700 रुपीज़ का मुनाफा यहाँ पर एक लॉट पर बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो मुनाफा भी यहाँ पर अच्छा खासा बन रहा है, क्योंकि जिस भी बंदे ने इस ipo में apply किया है चांसेस आर वेरी हाई कि उनको allotment मिला है। टू इज टू वन का रेशियो था, ऑलमोस्ट 50% प्रोबेबिलिटी थी आपको allotment मिलने की और डेफिनेटली allotment मिला है, तो कंग्रेचुलेशंस। एंड यहाँ पर करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम के हिसाब से अगर अपन लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो ग्रे मार्केट प्रीमियम के हिसाब से फाइव फोर्टी नाइन रुपीज़ का भाव यहाँ पर बैठता हुआ देखने को मिल रहा है लिस्टिंग के टाइम पर। एंड जिन लोगों ने पहली बार apply किया है उन लोगों के लिए भी स्ट्रैटेजी रहेगी, अब थोड़ी देर में हम उस स्ट्रैटेजी पर बात करेंगे। बाकी अनुमान की बात करें तो मेरा अनुमान है, माय एस्टिमेट ये है कि जो लिस्टिंग होगी इस ipo की वो 540 से 560 पर होती हुई देखने को मिलेगी। बट कोई ना, जिनको नहीं भी मिला है उन लोगों को किस रेंज में खरीदारी करेंगे, तो मैं रेंज यहाँ पर दी है 465 से 485।
तो अगर मान के चलिए मार्केट में गिरावट आती है, इसके चलते लिस्टिंग इसकी आप कह सकते हैं फोर सिक्सटी फाइव से four sixty five, four seventy five के आसपास होती है, तो डेफिनेटली एक बाइंग अपॉर्चुनिटी जो है यहाँ पर बनती हुई देखने को मिलेगी। इस रेंज की अगर नीचे मिले तो मैं यही कहूँगा दोस्तों तब तो और खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। अगर डिस्काउंटेड लिस्टिंग हो जाती है इसकी तो डेफिनेटली दोस्तों डेफिनेट यहाँ पर बाय बनता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन अगर 465 से 485 पर भी खुलता है तो वहाँ पर भी अच्छी खरीदारी जो है अपने को firstcry के अंदर लौटती हुई देखने को मिल सकती है, क्योंकि जिस हिसाब से अभी इस आईपीओ का आप कह सकते हैं चर्चाएं मार्केट में हो रही है, डेफिनेटली एक अच्छी लिस्टिंग का दारोमदार अब जो है firstcry के ऊपर रहता हुआ देखने को मिलेगा। एंड होप सो अच्छी लिस्टिंग हो। बाकी अब यहाँ पर स्ट्रैटेजी की अगर बात करें तो मान लीजिए साढ़े पाँच सौ रुपये पर आईपीओ लिस्ट होता है, आपके पास इशू से इशू इशू आया है इस आईपीओ का, यानी आईपीओ में आपको लॉट होता हुआ देखने को मिला है, तो मैं ये कहूँगा साढ़े पाँच सौ पर अगर आईपीओ लिस्ट होता है तो आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो केवल दस रुपये का यहाँ पर होता हुआ देखने को मिलेगा। जी हाँ, फाइव फोर्टी का आप स्टॉप लॉस रखें अगर फाइव फिफ्टी पर लिस्ट होता है। एंड अगर मान लीजिए फाइव फिफ्टी पर लिस्ट होने के बाद शेयर फाइव सिक्सटी पर जाता है तो आप अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करके दोस्तों फाइव फिफ्टी पर रख लीजिए एंड अपना प्रॉफिट आप मैक्सिमाइज रखिए। बाकी मेरी तो यही सलाह होगी, अगर आपको मुनाफा मिल रहा है अच्छा तो आप डेफिनेटली मुनाफा बुक भी कर सकते हो और बाद में जब मौका मिले तब भी डेफिनेटली खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने लॉन्ग टर्म का व्यू बनाया है तो मैं यही कहूँगा एक क्वार्टर एक क्वार्टरली रिजल्ट्स का वेट करें। अगर वहाँ पर कंपनी का घाटा कम होता है और रेवेन्यू बढ़ता है, बोरोइंग घटती है, तो डेफिनेटली बाय बनेगा। लेकिन ओवरऑल अब सब लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव वाले मैं यही कहूँगा कि थोड़ा यहाँ पर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रिस्क लेके चले, या तो आप अपने फिफ्टी परसेंट पोजीशंस हल्की कर लीजिए या फिर अपने फिफ्टी पोजीशंस आप होल्ड कर लीजिए। तो इसी स्ट्रैटेजी के साथ आप अपना प्रॉफिट जो है यहाँ पर मैक्सिमाइज रख पाएंगे। बाकी ओवरऑल कंपनी बढ़िया है, कंपनी का कामकाज बढ़िया है, आप कह सकते हैं वेल नोन ब्रांड है, कंपनी का सोशल मीडिया प्रेजेंस भी काफ़ी बढ़िया है। तो ओवरऑल आई थिंक सो अच्छी लिस्टिंग इस आईपीओ की होती हुई देखने को मिलेगी। और आफ्टर लिस्टिंग जैसे कंपनी अपने पहले रिजल्ट्स पेश करेगी वो डेफिनेटली कंपनी के लिए काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल रहते हुए देखने को मिलेंगे। तो होप सो आपको firstcry के ऊपर सारी जानकारी अच्छी लगी होगी। एंड अब बात करते हैं unicommerce की। तो unicommerce का आईपीओ था 276 करोड़ का। यहाँ पर आठ ब्रोकर ने सब्सक्राइब की सलाह दी थी और एक मेंबर ने यहाँ पर अवॉइड की सलाह दी थी, जहाँ पर कुल मिलाकर 169 टाइम्स का टोटल सब्सक्रिप्शन हमको आता हुआ देखने को मिला था। और ये आईपीओ डेफिनेटली बड़ी लिस्टिंग का कैंडिडेट है, लंबी रेस का घोड़ा है। एंड यहाँ पर लगभग 117 में से एक का नंबर आने वाला था, जिस-, जिसको भी allotment मिला है। एक तो सबसे पहले वो एक्सट्रीम लकी है और दूसरा उन सभी को कंग्रेचुलेशन। बाकी यहाँ पर ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें, सिक्सटी नाइन रुपीज़ का प्रीमियम यहाँ पर बन रहा है। सारी वेबसाइट्स पर मैंने एनालाइज कर लिया है, सिक्सटी सेवन, सिक्सटी नाइन का प्रीमियम है, बट कुछ अनऑफिशियल आप कह सकते हैं ग्रे मार्केट प्रीमियम वेबसाइट्स पर लगभग दोस्तों इसका प्रीमियम 74, 75 तक भी जा चुका है। तो ये बात काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम के हिसाब से अपन बात करें प्रॉफिट पर लॉट की तो sixty nine into one thirty eight यानी नौ हज़ार पाँच सौ बाईस रुपये का मुनाफा यहाँ पर एक लॉट पर बनता हुआ देखने को मिल रहा है, विच इज़ मैसिव। एंड मैं यही कहूँगा जिन लोगों को भी आईपीओ मिला है एक से दो दिन आप ज़रूर वेट करें इस कंपनी के अंदर। अगर मान लीजिए इसमें तेज़ी होती है, सर्किट वर्किट लगता है, तो डेफिनेटली उसका भी फायदा आपको मिल सकता है। बाकी ओवरऑल जो लोग रिस्की ट्रेडर्स नहीं है वो अपना माल डेफिनेटली लिस्टिंग पर बेचकर चल सकते हैं। बाकी यहाँ पर करंट प्रीमियम्स के हिसाब से एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो 177 का प्रीमियम दोस्तों 177 रुपीज़ का एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस जो है इस आईपीओ का बैठता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। एंड यहाँ पर अगर अब, अब बात करें मेरा अनुमान my estimation listing price is around 180 to 200 जी हाँ मेरा मानना है कि 180 से 200 के बीच में आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। इसके पीछे के दो कारण है, एक तो सब्सक्रिप्शन जो था वो काफ़ी अच्छा था और दूसरा current grey market premium and market situation, ये दोनों दोस्तों काफ़ी पॉजिटिव रहते हुए देखने को मिल रहे हैं, इसलिए मुझे लगता है 180 से 200 के बीच में अपने को आईपीओ लिस्टिंग दे सकता है। बाकी जो लोग खरीदारी के बारे में सोच रहे हैं 130 से 140 एक बहुत फेयर रेंज है, इस रेंज पर अगर आपको आईपीओ मिले तो डेफिनेटली आप बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। बाकी स्ट्रैटेजी की अगर आप बात करें तो फ्रेंड्स मान के चलिए अगर आपको आईपीओ लॉट हुआ है, मान लीजिए 170 पर इस आईपीओ की लिस्टिंग होती है, तो मैं यही कहूँगा इस आईपीओ के अंदर आप 5% का नीचे का स्टॉप लॉस लेके चले, यानी कि अराउंड यहाँ पर 5% जो बैठता हुआ देखने को मिलेगा, जो कि अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों साढ़े आठ रुपये का बनता हुआ देखने को मिलेगा। यानी कि अगर मान लीजिए 170 पर आईपीओ लिस्ट होता है तो नीचे में दोस्तों आप साढ़े आठ रुपये नौ रुपये के बीच का स्टॉप लॉस रखें, यानी 161, 162 का स्टॉप लॉस रखें, तो वो स्टॉप लॉस आप रखेंगे तो उससे क्या है आपका प्रॉफिट जो है मैक्सिमाइज होता हुआ देखने को मिलेगा। और जो लोग खरीदारी भी करते हैं, भले आप ऊपर खरीदारी करें या नीचे खरीदारी करें, मैं स्टॉप लॉस की बात कर रहा हूँ तो स्टॉप लॉस आप पाँच परसेंट का ही रखें। प्लस दोस्तों अगर आप खरीदारी कर रहे हैं तो उससे पहले ये बात आप ज़रूर नोटिस कर लीजिएगा कि अगर वहाँ पे पाँच परसेंट का सर्किट फिल्टर है तो डेफिनेटली ना करें खरीदारी, लेकिन अगर ट्वेंटी परसेंट का सर्किट फिल्टर है तो डेफिनेटली आप रिस्क लीजिए, क्योंकि क्या है पाँच परसेंट के सर्किट फिल्टर में कई बार क्या है स्टॉक सीढ़ियाँ लगाते हुए देखने को मिलता है अपर सर्किट की, फिर जब से लोअर सर्किट लगते हैं तो फिर सिर्फ सीधे लोअर सर्किट लगते हैं, इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा। बाकी ओवरऑल कंपनी अच्छी है, लॉन्ग टर्म का विजन कंपनी का पॉजिटिव है, होल्ड भी आप करते हैं लॉन्ग टर्म में तो आपका जो मल्टी बैगर रिटर्न है ये कंपनी कमा कर जरूर दे सकती है। तो होप्स आपको वीडियो पसंद आया होगा एंड ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you for this video.